नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास Samsung Galaxy M33 है या कोई और मॉडल है तो यहाँ पे आप विंडो पिन कैसे कर सकते हैं और उसे यूज़ कैसे कर सकते हैं, तो फुल सेटिंग यहाँ पे आपको बताने वाली हूँ। तो विंडो पिन करने के लिए और यूज़ करने के लिए आप चले जाएंगे सेटिंग पे, और सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा बायोमेट्रिक एंड सिक्योरिटी, और इसके बाद यहाँ पे अदर सिक्योरिटी सेटिंग पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे pin window का ऑप्शन है, आप यहाँ पे इसे ऑन कर देंगे और इस पे क्लिक करेंगे तो ये वाला ऑप्शन भी आपका ऑन रहना चाहिए, ताकि जब आप विंडो पिन हटाएं तो आपसे आपका लॉक पूछे। ठीक है, इतना करने के बाद यहाँ पे आपको बैक कर लेना है और किसी भी एप्लीकेशन को आप पिन करना चाहते हैं तो यहाँ पे वो एप्लीकेशन को आपको पहले ओपन कर लेना है। इसके बाद ये बीच वाला बटन से आप मिनिमाइज़ कर देंगे ताकि वो आपको टास्क बार में नज़र आए। अब यहाँ पे आपको शो करेगा तो आपको ये जो लोगो है फेसबुक का या किसी भी एप्लीकेशन का, आप ऐसे टच करके रखेंगे तो यहाँ पे आपको तीन चार ऑप्शन देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पे पिन दिस ऐप ये जो ऑप्शन है इस पे क्लिक कर लेंगे और ओके कर देंगे तो आपका ये एप्लीकेशन है पिन हो चुका है। अब आप इसी एप्लीकेशन में रह के जो चीज़ आपको करनी है, इसको देखना है, आगे सर्च वगैरह करना है तो वो आप कर सकते हैं। लेकिन अगर आप बैक जाने की कोशिश करेंगे तो आपको इस टाइप का ऑप्शन देखने को मिलेगा, यानी कि आप प्रॉपर इसको बैक नहीं कर सकते हैं बिना ऑनर के परमिशन के। ठीक है, अगर आप अपना फ़ोन किसी को देना चाहते हैं चलाने के लिए तो आप pin window का यूज़ कर सकते हैं। किसी भी एप्लीकेशन को एक खोल के आप पिन कर दीजिए तो वो उस एप्लीकेशन के अलावा किसी और चीज़ पे ताक झाँक नहीं कर पाएगा आपके फ़ोन में। ठीक है, अब इसको रिमूव कैसे करते हैं, तो रिमूव करने के लिए आपको यहाँ पे क्या करना है, बैक बटन और टास्क बार, इन दोनों बटन को एक साथ दबाना है इस टाइप से, और ये अनपिन हो जाएगा। और यहाँ पे आपके फ़ोन का लॉक पूछेगा तो अपना फ़ोन का लॉक एंटर कर लेंगे तो ये बैक हो जाएगा, या फिर मिनिमाइज़ वगैरह कुछ भी कर सकते हैं। ठीक है, तो इस टाइप से आप यहाँ पे विंडो पिन का यूज़ कर सकते हैं। I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।